हेलो दोस्तों, welcome to PMF IAS। आप सभी का इस Environment वीडियो लेक्चर सीरीज में बेहद स्वागत है। ये पूरी की पूरी जो सीरीज है मेरे द्वारा प्रेजेंटेड है दोस्तों। मेरा नाम है Rishabh and this entire series is based upon the PMF IAS environment booklet that is 2024 and 2025। ये हमारा थर्ड एडिशन है। इसके पहले के एडिशंस जो हैं वो लेटेस्ट नहीं है। This third edition is the latest edition and this is available in the market. इसी के बेसिस पे ये Environment की जो वीडियो लेक्चर सीरीज है हम लोग कवर करने वाले हैं। This is our latest edition. आप देख सकते हैं Environment की बुकलेट। एंड एक बात याद रखिएगा, सिर्फ Environment की बुकलेट के बेसिस पर हम इस Environment के लेक्चर सीरीज को कवर नहीं करने वाले हैं। इवन आप देखेंगे कि इसके अलावा बहुत सारे एडिशनल टॉपिक्स जो होने वाले हैं उसको भी हम कवर करेंगे। इवन आप देखेंगे कि करंट अफेयर्स यानी कि वो सभी चीजें जो हाल ही में न्यूज में चल रही हैं, the Hindu, Indian Express, Business Standard, Down to Earth, PIB जैसे जितने भी आर्टिकल्स या ऐसी कोई भी रेलिवेंट इंफॉर्मेशन जो प्रीलिम्स या मेंस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकता है उसको भी हम साइड बाय साइड कवर करते चलेंगे। इसको बहुत ही इंटरेक्टिव सेशंस बनाने वाले हैं हम लोग। And this current affairs is going to be the key, क्योंकि आप जानते हैं Environment एंड इकोलॉजी की सिग्निफिकेंस जो ओरिएंटेशन लेक्चर में मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कितना सिग्निफिकेंट हो चुका है, उसी को हम लोग कवर भी करेंगे। This is going to be our first video, सबसे पहली वीडियो है और इस पहली वीडियो में chapter 1 of PMF IAS environment हम लोग कवर करने वाले हैं। And the chapter 1 of PMF IAS environment is environment, habitat and ecosystem. Habitat, ecosystem और Environment क्या है इसके बारे में बात करेंगे। आप देख सकते हैं टेबल ऑफ कंटेंट्स, यानी कि जो आपकी किताब है उसका इंडेक्स एक बार जाकर के चेक कर लीजिए, आपको दिख जाएगा कि वहां पे सबसे पहले हम लोग कवर करने वाले हैं बेसिक्स। जैसे कि मैंने आपको ओरिएंटेशन लेक्चर के अंदर भी बताया था कि यहां पे हम लोग बात करते हैं what is environment, what is habitat, what is ecosystem, ecosystem, environment और इकोलॉजी में क्या फर्क है, और ऐसे कई सारे नए टर्म्स जैसे इकोलॉजिकल नीश क्या है, इकोटोन क्या है, इकोटोप क्या है, इकोटाइप क्या है, ऐसे कई सारे और न्यू टर्म्स जो बुक के अंदर अवेलेबल नहीं भी है उसको भी हम कवर करने वाले हैं। सो आप बिगनर हैं, इंटरमीडिएट हैं या एक्सपर्ट हैं, आपके लिए लेक्चर बहुत ज्यादा रेलिवेंट होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं और without wasting any further time हम लोग पढ़ने का प्रयास करते हैं और एक एक चीज को डिटेल रूप से समझेंगे, कंसेप्चुअल क्लैरिटी पे फोकस करेंगे। And the first topic is what is environment. Environment होता ही क्या है भाई? तो देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि Environment जो है एक फ्रेंच के शब्द से निकाला गया है। फ्रेंच का एक शब्द है जिसका you know आप अगर मीनिंग देखेंगे तो पता चलेगा सराउंडिंग, और वो फ्रेंच का शब्द क्या है? एनवायरन। एनवायरन का मतलब होता है लिटरल मीन्स सराउंडिंग, हमारे इर्द गिर्द जो भी चीजें मौजूद हैं। सो याद रखिएगा, आपसे अगर पूछा जाए what is Environment, तो मैं मान के चलता हूं ये आप हैं जो मुस्कुरा रहे हैं इधर, और अपने इर्द गिर्द एक बार नजर घुमा के देखिए। जब आप अपने इर्द गिर्द एक बार नजर घुमा के देखेंगे, 360 डिग्री एक बार घूम के देखिए, देखिए आपके साइड में क्या है, आपके ऊपर क्या है, आपके नीचे क्या है, तब आपको पता चलेगा कि आप कुछ ऐसी चीजों से घिरे हुए हैं जो या तो बायोटिक है या फिर अबायोटिक है। यानी कि अगर मैं आपको एग्जाम्पल के रूप से कहूं तो आप अपने साइड में जब देखेंगे तो आपको दिख सकता है फॉर एग्जाम्पल सनलाइट, यानी कि लाइट मौजूद है। अगर सनलाइट नहीं मौजूद है तो ट्यूबलाइट के थ्रू आपके घर में लाइट होगी। हो सकता है डार्कनेस हो, हो सकता है कि आपके इर्द गिर्द आपको माउंटेन्स देखने को मिले, रॉक्स देखने को मिले, वाटरफॉल देखने को मिले। हो सकता है कि आपके आसपास घरों में और सारे आपको घर देखने को मिले, यानी हाउसेस, रेसिडेंशियल एरिया, या हो सकता है कि आपके इर्द गिर्द एक फैक्ट्री लगी हो जहां से धुआं निकलता ही जा रहा हो। सो, कहने का मतलब ये है भाई कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारी चीजें मौजूद हैं। इवन आप यहां पे देखेंगे इर्द गिर्द में कई सारे प्लांट्स, पेड़ पौधे भी मौजूद हैं आपके। और क्या मौजूद हैं? ह्यूमंस, एक ह्यूमन के साइड में दूसरे ह्यूमंस भी तो मौजूद हैं। सो ग्रुप ऑफ ह्यूमंस आपके साइड में आपको देखने को मिलते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, एनिमल्स भी आपको देखने को मिलते हैं। देखो इन शॉर्ट मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं, आप अपने चारों तरफ एक बार नजर घुमा के देखो, वो सभी चीजें जो आपके इर्द गिर्द आपको सराउंड करती हैं, आपको रिफ्लेक्ट करती हैं, वही सारी चीजें आपके लिए आपका Environment बन जाता है। यानी environment is nothing but the anything and everything that surround us, वो सभी चीजें जो हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं। अब या तो वो बायोटिक है या फिर वो अबायोटिक है। इसका मतलब क्या है? देखिए बायोटिक का मतलब क्या होता है? बायोटिक का मतलब होता है वो सभी चीजें जो जिंदा है, यानी कि वो सभी चीजें जो लिविंग है, या फिर अगर हम लोग इसको डिटेल में अगर भी कवर करेंगे, वो सभी चीजें जो लिविंग से ही डिराइव्ड है, यानी कि डिराइव्ड फ्रॉम लिविंग और लिविंग। यानी कि अगर मैं आपसे बात करूं कि बायोटिक चीजों में क्या-क्या चीजें आ जाती हैं, यानी कि बहुत लेमैन टर्म्स में अभी हम लोग बात कर रहे हैं, फिर टेक्निकलिटीज में आगे हम देखेंगे, वो सभी चीजें जो जिंदा है, जो रिप्रोड्यूस कर सकती हैं, यानी कि अपनी पॉपुलेशंस को आगे बढ़ा सकती हैं, अपने डीएनए को आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकती हैं अपनी नेक्स्ट जनरेशंस में, वो सभी जो कि फूड और एनर्जी को डिराइव कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि उनका एक लाइफ साइकिल होता है, यानी कि जैसे ह्यूमंस का एक लाइफ साइकिल होता है, आप जानते हैं कि हम जन्म लेते हैं फिर हम मर जाते हैं, ऐसे ही जानवरों का भी एक लाइफ साइकिल होता है, ऐसे ही प्लांट्स का भी एक लाइफ साइकिल होता है। सो बायोटिक का मतलब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? बायोटिक का मतलब वो सभी चीजें जो कि ये सारे काम कर सकती हैं।
और वो सभी चीजें जो ये सारे काम नहीं कर सकती उनको हम लोग क्या बोलते हैं, abiotic component of the environment. In simple terms आपके इर्द गिर्द बायोटिक और अबायोटिक दोनों चीजें मौजूद हैं। अब देखिए everything that is around us, यानी कि जो भी चीजें हमें सराउंड करती हैं, या तो वो फिजिकल हैं, बायोलॉजिकल हैं, केमिकल हैं या कल्चरल कंसिस्ट करती हैं, हमारे Environment का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा मानते हैं हम उसे। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं physical portion of our environment में क्या-क्या चीजें आती है। देखिए फिजिकल मतलब वो सभी चीजें जो टैंजिबल हैं, जिनको आप छू सकते हैं, जिनको आप महसूस कर सकते हैं, जिनको आप देख सकते हैं। अब वो टैंजिबल चीजों में क्या-क्या चीजें आती हैं, माउंटेन्स आ गए, रॉक्स आ गया, आप देख सकते हैं वाटर, ये सभी चीजें क्या हैं आप देख सकते हैं, आप इसे महसूस कर सकते हैं, इसे कहते हैं फिजिकल कंपोनेंट। और सबसे बेस्ट एग्जांपल है the land on which you stand. जिस भी धरती पर या जिस भी लैंड पर आप खड़े हो, ऑब्वियस सी बात है वो एक बहुत ही कोर हिस्सा बन जाता है फिजिकल Environment का। इसके अलावा फिर आता है बायोलॉजिकल Environment. अब मैं जब बात करता हूं बायोलॉजिकल Environment की, इसका मतलब क्या है दोस्तों? बायोलॉजिकल Environment के अंदर कुछ सारी चीजें आती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देखिए, सबसे पहला बायोलॉजिकल Environment यानी कि वो सभी लिविंग कंपोनेंट्स में ह्यूमंस, मैं और आप, हम सभी ह्यूमंस जो हैं इसका पोर्शन बन जाते हैं। फिर इसके बाद प्लांट्स, कहते हैं ना कि प्लांट्स में भी जान है, प्लांट्स भी लिविंग है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं, हाल ही में एक रिसर्च हुआ और इस रिसर्च के अंदर क्या निकल के आया, उस रिसर्च के अंदर ये चीज निकल के आई कि जब भी आप प्लांट्स को तोड़ते हैं तो दे क्राई। इवन प्लांट्स के बारे में ये बोला गया कि प्लांट्स जो हैं वो आपको सिग्नल देते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि पहले तो ये सारी चीजें जो थी मेरी मदर मेरे को बताया करती थी, वो जब गार्डनिंग करती थी टेरेस पे कि भाई देखो आज प्लांट खुश है, आज प्लांट रो रहा है। पहले मुझे मजाक की चीजें लगती थी, बट येस एक रिसर्च आई और उस रिसर्च के अंदर साइंटिस्ट ने ये बात प्रूव करी कि plants give you signal, plants आपके मूड के हिसाब से आपको सिग्नल देते हैं। Even they cry, even they are happy. So it means plants and trees all are living component. Even आप देखिए ह्यूमंस प्लांट्स के अलावा सभी तरीके के एनिमल्स, एनिमल्स भी क्या है, animals are also major portion of your biological part. और इसके अलावा सूक्ष्म जानवर जिन्हें हम कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या माइक्रोब्स, ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये भी किसका हिस्सा बन जाते हैं, ये भी Environment का एक बायोलॉजिकल कंपोनेंट बन जाते हैं। फिर जब बात करी जाएगी केमिकल कंपोनेंट्स की, तो देखिए केमिकल कंपोनेंट का मतलब क्या है। जब मैं बात करता हूं केमिकल्स की तो यहां पे बोला जा रहा है बायोजियोकेमिकल्स। बायोजियोकेमिकल का मतलब क्या होता है, देयर आर सर्टेन केमिकल्स जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के थ्रू एक साइकिल क्रिएट करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पे सिंथेटिक केमिकल्स की बात नहीं करी जा रही है, यहां पे कौन से केमिकल्स की बात करी जा रही है, कार्बन। कार्बन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल कंपाउंड है जो हम सबके शरीरों में घूम रहा है। नाइट्रोजन, phosphorus, sulphur, ये सभी ऐसे कंपाउंड्स हैं जो हमारे शरीरों के अंदर घूम रहे हैं। सो, मेरे कहने का मतलब है ये जो एलिमेंट्स हैं हमारी बॉडी के अंदर मौजूद हैं, या तो वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है या यू नो सिंपलर फॉर्म्स में है, बट येस हमारा शरीरों के अंदर ये सारी चीजें मौजूद हैं एंड ये एक साइकिल मेंटेन करती है। इसी केमिकल कंपोनेंट्स को हम लोग chemical part of your environment के नाम से जानते हैं। Then comes the cultural portion. अभी कल्चरल पोर्शन का मतलब क्या है? वो सभी चीजें जो कि इंसान के द्वारा बनाई गई हैं, यानी कि वो सभी चीजें जो मैन मेड हैं, यानी कि जैसे फैक्ट्रीज हो, प्लास्टिक हो, कुछ भी जो कि इंसानों के द्वारा बनाया गया है। चलिए, सो इसी Environment को आगे बढ़ते हुए हम लोगों को एक चीज समझनी है कि जब ये फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल और कल्चरल कंपोनेंट्स एक साथ आते हैं तो फिर होता क्या है? होता यह है कि ये सभी फैक्टर्स जब एक साथ मिलते हैं तो फाइनली Habitat और इकोसिस्टम को डेवलप कर देते हैं। अभी Habitat और इकोसिस्टम क्या है, आज ही इसको हम लोग आगे फ्यूचर की जो भी you know आगे अभी पढ़ने वाले हैं हम लोग, तो इसको कवर करेंगे कि Habitat और इकोसिस्टम क्या है। इवन फ्यूचर वीडियोस में भी इकोसिस्टम को बहुत डिटेल रूप से कवर करने वाले हैं। बट एक चीज ध्यान रखिएगा, Habitat और इकोसिस्टम में डिफरेंस होता है। बट अभी के लिए आपको सिर्फ इतना समझना है कि ये सब कुछ हो क्यों रहा है। धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये सारे पांचों तत्व एक साथ मिलकर के करते क्या है? ये सब चीजें इसलिए पॉसिबल हो पाती है कि लाइफ एग्जिस्ट कर सके एंड आपस में एक दूसरे के साथ इंटरैक्शन कर सके, यानी कि it shapes the life, it creates the life possibility. और वो सारी चीजें इसलिए हो पाती हैं क्योंकि हमारे इर्द गिर्द Environment मौजूद है। अब एक और चीज देखिए कि ये सारे फैक्टर्स जो हैं, यानी कि there are two types of factors, यहाँ पे हम लोग बात करें पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, उसका एक इंपैक्ट जरूर पड़ता है। यानी कि जितने भी Environment के अंदर चीजें हैं उसका या तो अच्छा या बुरा प्रभाव एक ऑर्गेनिज्म के ऊपर पड़ता है। एग्जाम्पल के रूप में मान लीजिए आपके घर के बाहर किसी ने एक बगीचा में पेड़ लगा दिए और ये जो पेड़ हैं वो मान लीजिए ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। अब देखिए जनरली तो हम लोग जानते हैं कि जो प्लांट्स होते हैं वो 24/7 ऑक्सीजन नहीं देते हैं, रात को कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है उनका ज्यादा रिलीज होता है, तभी कहते हैं कि पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए। But there are certain types of plant जो 24/7 ऑक्सीजन देते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल पीपल, नीम, बरगद, ऐसे कई सारे प्लांट्स हैं जो 24/7 ऑक्सीजन ज्यादा देते हैं, यानी कि उनका रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन ज्यादा निकलता है। सो अगर मैं कहता हूं मान लीजिए आपके घर के आसपास ऐसे पेड़ लगा दिए गए हैं जो 24/7 ऑक्सीजन देते हैं, अब मेरी बात समझिएगा, this is going to give you positive impact. Environment में किसी ने कुछ किया उसका असर हम तक पहुंचता है, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको एक और तरीके से समझना है तो समझिए, मान लीजिए एक बच्चा है जो अभी अभी पैदा हुआ है, है ना, 28 दिन का है, और मान लीजिए दिवाली आ जाती है और दिवाली पे हम लोग पटाखे जलाते हैं और इस पटाखे जलाने के बाद आप लोग नोटिस करेंगे कि वो पोल्यूशन जो है उसके फेफड़ों में भर जाता है और उसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है। तो this is a negative impact, किसी ने कुछ किया और उसका असर हम तक पहुंचता है। So yes, environment is nothing but the combination of all the possible external factors, चाहे वो अच्छा है चाहे वो बुरा है। ये बात बहुत ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक बार जल्दी से इस वीडियो को आप लोग देखिए और इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि आपके इर्द गिर्द जो भी चीजें मौजूद हैं, चाहे वो सनलाइट है, पानी की बूंदें हैं, चाहे वो the air you breathe in, फिर वो प्लांट्स हैं, चाहे वो फैक्ट्री से निकलता हुआ धुआं है, या फिर रेसिडेंशियल एरिया है, एनिमल्स हैं, लोग हैं, कम्युनिटी ऑफ, चाहे आपकी स्टडी टेबल है या फिर जिस कैमरे से भी आप मुझे आप देख रहे हो, लैपटॉप पे देख रहे हो, कोई भी चीज ऐसी, वो भी आपके लिए आपका Environment है। And environment is a perspective दोस्तों, एक चीज ध्यान रखिएगा। अब आप बोलिए Environment क्या है सर, हमें तो सिर्फ अपना स्टडी रूम दिख रहा है जहां पे हम पढ़ रहे हैं, या हमें लाइब्रेरी दिख रही है जहां पे हम पढ़ रहे हैं। जी नहीं, ऐसा मत समझिएगा लाइब्रेरी ही आपके लिए आपका Environment है, पर्सपेक्टिव है। जैसे छत पे चले जाइए, टेरेस पे, और छत पे जाकर के जब आप देखोगे एकदम खुले आसमान में तो कई सारे घर दिखेंगे, तो अब आपके लिए आपका Environment चेंज हो गया क्या? या छोड़ो, आंखों के सामने एक टेलीस्कोप लगा लो तो आपको सोलर सिस्टम के कई सारे प्लैनेट्स दिख जाएंगे, तो क्या Environment चेंज हो गया? या वो भी छोड़िए, आंखों के सामने एक माइक्रोस्कोप लगा लीजिए तो आपको मेरे और आपके बीच में ही कई सारे सूक्ष्म कण दिख जाएंगे, तो क्या माइक्रो जो स्कोप है उसके अंदर आपको बायोटिक लाइफ नहीं दिख रही है? देखिए, पर्सपेक्टिव चेंज हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन दी सिस्टम और हमारे यहाँ पे जो you know हमारी बॉडी के अंदर जो सेंसेस हैं, इंस्ट्रूमेंट चेंज होने से पर्सपेक्टिव चेंज हो सकता है। बट हाँ जी, एक बात ध्यान रखिएगा कि environment is each and everything that surround us. तो सबसे बड़ा Environment क्या है? Whole you know solar system, galaxy, Milky Ways, each and everything is a part of your environment. The whole point is आपका पर्सपेक्टिव उतनी दूर तक नहीं जा पाता, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए अब थोड़ी टेक्निकलिटीज में देखते हैं कि बायोटिक और अबायोटिक में क्या-क्या चीजें आती हैं। देखिए, सबसे पहले तो बायोटिक में आप जानते ही हो कि लिविंग कंपोनेंट्स आते हैं, बट इतना ही नहीं। अभी पहले मैंने आपको सिर्फ लिविंग कंपोनेंट्स इसलिए बताया क्योंकि ये इंट्रोडक्शन है, बट अब हमें टेक्निकलिटीज में जाना है, प्रीलिम्स में जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं उस पर थोड़ा सा फोकस करना है कि बायोटिक में क्या आता है। ऑब्वियस सी बात है, बायोटिक में जल्दी से एक बार रिवाइज करिए, प्लांट्स आते हैं, एनिमल्स आते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आते हैं, ह्यूमंस आते हैं, ये तो आते ही आते हैं। बट याद रखिएगा इनके अवशेष भी आते हैं, यानी कि इनसे हुए डिराइव्ड चीजें भी आती हैं, जैसे फॉसिल्स। मान लीजिए एक एनिमल है, एक प्लांट है, under high temperature and pressure वो धीरे धीरे किसमें बदल गया, कोयले में बदल गया, कोल बदल गया। आप जानते हैं कोल, पेट्रोलियम ये कैसे बनते हैं, लेयर पे लेयर, लेयर पे लेयर बनती चली जाती है। यानी कि मान लीजिए ये गिर गया एक प्लांट, फिर उसके ऊपर एक और लेयर बन जाती है सॉइल की, एक और लेयर आ जाती है, एक और लेयर आ जाती है, एंड इस पे हाई टेम्परेचर और प्रेशर पे ये कोयले में कन्वर्ट हो जाता है।
तो कोयला एक फॉसिल है, और फॉसिल बायोटिक है या अबायोटिक है, याद रखना fossil is a biotic component because it is derived from the biotic, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। इवन बोन्स, मान लीजिए हड्डियों के ढांचे मिलते हैं, आप देखते हैं एक्सकेवेशंस करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट, और उसमें कई सारे हड्डियों के ढांचे मिलते हैं। ये हड्डियों का ढांचा क्या बायोटिक है या अबायोटिक है? ये भी दोस्तों बायोटिक कंपोनेंट का पार्ट है। अब सवाल ये उठता है कि यहां पर थोड़ी सी कंफ्यूजन ज्यादा हो जाती है बच्चों को कि भैया मरी हुई चीजें भी क्या बायोटिक कंपोनेंट का हिस्सा है? तो मेरे भाइयों बहनों बिल्कुल सही बात है, मरी हुई चीजें भी बायोटिक कंपोनेंट का ही हिस्सा है। अब आप पूछेंगे कैसे? देखिए एक्चुअल में यहां पे ना एक थोड़ा सा कंसेप्ट है। कंसेप्ट क्या कहता है कि कोई भी ऑर्गेनिक चीज, अभी हम देखेंगे व्हाट इज ऑर्गेनिक, कोई भी ऑर्गेनिक मैटर जब गिरता है तो उसका एक प्रोसेस स्टार्ट होता है जिसको बोलते हैं हम लोग डीकंपोजिशन। आगे फ्यूचर की you know जो हम लोग कवर करने वाले हैं वीडियोस में, उसमें डीकंपोजिशन क्या होता है डिटेल में पढ़ाऊंगा आपको। सैप्रोट्रॉप्स कौन होते हैं, है ना, व्हाट इज डेट्रियस, ये सब चीजें पढ़नी है हमें। बट अभी के लिए ये समझिए ऑर्गेनिक मैटर जो होता है उसका लाइफ साइकिल खत्म होता है। मान लीजिए एक पेड़ है, उसका क्या कहते हैं पत्ते का टाइम पीरियड पूरा हो गया या पेड़ का टाइम पीरियड पूरा हो गया और वो नीचे गिर गए पत्ते सूख करके। अब वो सूख करके जब पत्ता नीचे गिरता है तो उस पर डिकम्पोजिशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है। डिकम्पोजिशन को आप ऐसे समझ सकते हैं, कॉम्प्लेक्स जो मॉलिक्यूल्स हैं या कॉम्प्लेक्स जो सब्सटेंसेस हैं उसका सिंपलर या फिर एलिमेंटल फॉर्म में वापस भेज देने का एक प्रोसेस है, यानी कि उसको ब्रेक डाउन कर दिया जाता है एलिमेंटल फॉर्म में। एलिमेंटल फॉर्म का मतलब क्या है, जैसे कार्बन में, हाइड्रोजन में, नाइट्रोजन में, you know सल्फर में, फॉस्फोरस में, इन सब में कन्वर्ट कर देते हैं वापस से, तो एलिमेंटल फॉर्म कहते हैं उसे। अब होता क्या है, जब ये ऑर्गेनिक मैटर सबसे पहले गिरता है तो उसे हम बोलते हैं लिटर। एंड लिटर पे डिकम्पोजिशन का प्रोसेस अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, यानी कि ये तो लिटर प्रोसेस है, अभी इसे सिर्फ अभी इनिशियल इनिशियल है, फिर इस पे धीरे धीरे डिकम्पोजिशन होता है, ब्रेकडाउन होता है, फिर ये पार्शियली ब्रेकडाउन होता है, यानी कि एक ऐसी स्टेट होती है जो पूरी तरीके से ब्रेकडाउन भी नहीं हुई होती है और थोड़ा बहुत you know decomposition का प्रोसेस होता भी है, जिसको आप जनरली पीट के नाम से जानते हो। अभी पीट क्या होता है वेटलैंड्स में और अच्छे से कवर करेंगे, बट अभी आप ऐसा समझ लीजिए कि एक पेड़ है, पेड़ सूखा, पत्ता गिरा और उस पत्ते पे डिकम्पोजिशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ। पूरे तरीके से डिकम्पोज नहीं हो पाता है पत्ता और इनिशियल स्टेज में होता है, तो उसे हम बोलते हैं पीट। अब ये जो पार्शियल डिकम्पोजिशन हुआ है, ध्यान से सुनिएगा, पार्शियल डिकम्पोजिशन क्या अबायोटिक है क्या? नहीं, अभी ये सॉइल नहीं बना है, याद रखना। जब तक ये फाइनली ह्यूमस ना बन जाए, ह्यूमस का मतलब है top most layer of the soil, the most organic और फर्टाइल सॉइल का पोर्शन जो है, यानी कि जब तक वो एंटायरली ब्रेक डाउन होके छोटे छोटे एलिमेंटल फॉर्म में ना बदल जाए, ह्यूमस ना बदल जाए, तब तक आप उसको बायोटिक ही मानेंगे। तो मरी हुई चीजें विदाउट डिकम्पोजिशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विदाउट डिकम्पोजिशन विद पार्शियल डिकम्पोजिशन, यानी कि चाहे पार्शियल डिकम्पोजिशन है चाहे उस पर डिकम्पोजिशन का प्रोसेस अभी तक स्टार्ट ही नहीं हुआ है, वो एक बायोटिक कंपोनेंट है। परंतु अगर वही चीज फुल्ली डिकम्पोज हो जाए और ह्यूमस बन जाए, देखो ह्यूमस हम लोगों ने कहां पे लिखा है, अबायोटिक कंपोनेंट के अंदर। तो अबायोटिक कब बनता है, जब वो ह्यूमस बन जाता है। और अबायोटिक के अंदर आता है climate, weather, pH, sunlight, mountains, rocks, सब जानते हो आप लोग अच्छे से। बस यहाँ पे दो चार चीजों को आपको ध्यान रखना है, बाकी सब कुछ क्लियर है। पहले मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं, देखिए ध्यान से। बोन्स, फॉसिल्स, चाहे फॉसिल्स हैं चाहे बोन्स हैं, ये किसका पोर्शन बनते हैं, बायोटिक का। मान लीजिए एक जानवर है, वो मर चुका है, एनिमल, एनिमल की डेथ हो चुकी है और इस डेथ के बाद इस पे डिकम्पोजिशन नहीं हुआ है तो वो बायोटिक है। इसका पार्शियल डिकम्पोजिशन हुआ है तो वो बायोटिक है। बट अगर ये एलिमेंटल फॉर्म में टूट करके ह्यूमस बन गया then it becomes abiotic. I hope so ये आपको क्रिस्टल क्लियर है। चलिए तो फाइनली अब now this is the time to test your learning. Let us see whether whatever I have taught you आपको कुछ समझ में आया है कि नहीं आया है। जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। Which of the following are abiotic component. Question क्या पूछता है हमसे कि अबायोटिक कंपोनेंट के क्या क्या हिस्सा है। पहला lignite, second dead and decaying matter है क्या भाई, थर्ड पीट, चौथा डीकंपोजर, पांचवा सॉइल। तो क्वेश्चन देखो दोबारा से बोल रहा हूं, फोकस कर रहा है अबायोटिक कंपोनेंट्स पे। ऑप्शंस आपको यहां दे रखे हैं। सबसे पहली बात तो ये पूछ रहा है अबायोटिक, तो आपका सबसे पहला ध्यान जाना चाहिए कि अबायोटिक के अंदर चौथे ऑप्शन को देखो, डीकंपोजर्स। क्या डीकंपोजर्स अबायोटिक है? जी नहीं, डीकंपोजर्स तो बायोलॉजिकल कंपोनेंट है and they are living component and hence they are biotic component. तो ये तो बायोटिक हो गया, तो इसका मतलब चौथे को तो आप एलिमिनेट कर सकते हो, और चौथे को एलिमिनेट कर सकते हो तो देखो यहीं से प्रीलिम्स की टेक्निक्स को सीखो। एलिमिनेशन टेक्निक काफी ज्यादा मदद करती है। एक चीज मैं आपको बहुत क्रिस्टल क्लियर बता देता हूं, यूपीएससी में जितना मर्जी पढ़ के चले जाओ। देखो दोस्तों मेरी एक कहावत है, और कहावत नहीं है, मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को एक चीज बोलता हूं, यूपीएससी इज लाइक डेविल, कि आप डेविल के पीछे डेविल आपके पीछे, है ना, वो मूवी का डायलॉग है। उनको पता है कि आप पढ़ते क्या हो। सो आप एक चीज ध्यान रखना, सौ में से सौ क्वेश्चंस आप ना, कुछ बच्चे होते कहते हैं हम चैलेंज देंगे यूपीएससी को, हंड्रेड में से हंड्रेड क्वेश्चंस पढ़ के निकाल देंगे, ऐसा कभी नहीं हो पाएगा। आप बहुत अच्छी मेहनत करते हैं, बहुत अच्छी तैयारी करते हैं, एक डेढ़ साल रिगरसली पढ़ते हैं, तो हाँ जी आप चालीस से पचास क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने लायक हो पाते हैं। बाकी के सब, चाहे वो टॉपर्स हैं चाहे कोई भी है, सब लोग याद रखना मेरी ये बात, एलिमिनेशन, लॉजिकल गेसवर्क, रीजनिंग, इसके थ्रू जाते हैं। लॉजिकल होता है वो, इलॉजिकल नहीं होता। जय माता दी नहीं लगाते हैं वहां पे, ऑब्वियसली लॉजिकल गेसवर्क है, बट यस वो लॉजिकल गेसवर्क आता है एलिमिनेशन की टेक्निक से। तो मैं आपको वही सिखा रहा हूं। जल्दी से एक ऑप्शन आपने देखा चौथा, और चौथे के बाद जल्दी से ऑप्शंस में जाओ तो आपको पता चला कि यार ये तो कट ही गया, क्योंकि चौथा तो आंसर हो ही नहीं सकता, ये बात क्लियर है। अब बात करते हैं सॉइल की।
सॉइल क्या भाई अबायोटिक होता है? बिल्कुल सॉइल अबायोटिक के अंदर पार्ट माना जाता है। सॉइल के अंदर कुछ लोग कहते हैं बायोटिक भी होते हैं, यानी कि सॉइल के ऊपर मान लीजिए एक अर्थवॉर्म घूम रहा है, तो बच्चे कहते हैं सर देखो सॉइल के अंदर अर्थवॉर्म है, तो अर्थवॉर्म तो किसका पार्ट बन गया, अर्थवॉर्म तो बायोटिक का बन गया। बट मेरे भाई अर्थवॉर्म खुद में एक क्या है, एक तरीके का you know it's a detritivore, यानी कि मैं कह सकता हूं डिकम्पोजर टाइप है। तो सिंपल सी बात है कि वो जानवर अपने आप में एक एनिमल का पार्ट है और एनिमल एक बायोटिक है। दोबारा से समझाता हूं, सॉइल के अंदर, सॉइल के अंदर पाए जाने वाले जानवर बायोटिक है, सॉइल के अंदर पाए जाने वाले जानवर बायोटिक हैं, बट सॉइल खुद में अबायोटिक है दोस्तों, मिनरल्स अबायोटिक है। समझ पा रहे हो आप मेरी बात? सो ऑब्वियस सी बात है फिफ्थ तो होना ही चाहिए क्योंकि फिफ्थ सही है। अब फिफ्थ सही है तो भैया ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया, या तो ये होगा या ये होगा। अब देखते हैं इसमें से कौन सा। अब देखो यहां पर आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, यूपीएससी खुद आपको बता देगा कि वन तो होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि दोनों में वन है, तो इसको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। लिग्नाइट वो अलग बात है कि जब आप प्रिपरेशन मोड में होते हैं तो सारा पढ़ना पड़ता है, बट एग्जामिन में ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। वन तो हो ही गई ना, क्योंकि दोनों में मौजूद है। सारा गेम किस पे टिका है? थर्ड पे। पीट होगा कि नहीं होगा? और अभी मैंने आपको बताया पीट पार्शियली डिकम्पोज होता है, और जब पार्शियली डिकम्पोज कोई चीज किसका पोर्शन है, बायोटिक का, तो अबायोटिक तो हो नहीं सकता। सो ऑब्वियसली बात है थर्ड इज ऑल्सो रॉन्ग। अगर थर्ड भी रॉन्ग है तो ये ऑप्शन भी गलत होता है, and the correct answers become D, one and five. आप समझ पाए होंगे आई होप सो कि मैंने क्या बताया है आपको। एक बार जल्दी से देख लीजिए, हो सकता है कल को आपको ये वाली नॉलेज भी काम आ जाए। सबसे पहले जो फॉर्मेशन होता है ना कोल बनने का, आप जानते हैं कोयला बनने का जो फॉर्मेशन होता है उसका एक प्रोसेस है। पीट होता है पार्शियली डिकम्पोज्ड मैटर, जहां पे अभी इनिशियली you know बहुत ज्यादा नीचे गहराई में टेम्परेचर और प्रेशर नहीं है। अभी यहाँ पे थोड़ी बहुत Environment के साथ ऑक्सीजन और वो जो चीजें हैं वो गैसियस कंपाउंड का एक्सचेंज रहता है। फिर अंडर हाई टेम्परेचर प्रेशर आप देखेंगे धीरे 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 वो लिग्नाइट में बदल जाता है। लिग्नाइट क्या होती है दोस्तों? लिग्नाइट इज दी, आप कह सकते हो कोयले की initial form, the first initial form of coal, जिसके अंदर thirty to forty percent carbon component होता है, and this is soft brown, soft brown colour का कोल होता है, ये सॉफ्ट होता है। सो ये सबसे पहले तरीके का कोल होता है। फिर इसके बाद आप देखेंगे धीरे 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 वो बिटुमिनस में बदल जाता है। Bituminous is black coal, and उसके बाद सबसे हाईएस्ट क्वालिटी का कोल जो होता है जिसको बोलते हैं एंथ्रासाइट कोल, एंथ्रासाइट कोल फिर नीचे यहाँ पे आपको मिलता है। बट ये याद रखना विद टाइम ये चीज बनती है, एकदम से नहीं बनती, with high temperature and pressure ये बनती है। तो कोयले की एक स्टेज है। जल्दी से मुझे आप लोग बताइएगा और ये बात सोचिएगा कि भाई भारत में एंथ्रासाइट कोल मिलता है क्या, और अगर एंथ्रासाइट कोल भारत में मिलता है और इतना सारा कोल भारत में है, फिर भी हम लोग कोयले को इंपोर्ट क्यों करते हैं? क्या प्रॉब्लम है हमारे कोल में? क्या मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा है या कार्बन कंटेंट ज्यादा है? क्यों बिजली बनाने में हमें कोयले की इंपोर्ट्स लगती हैं? तो जल्दी से ये सोचिए और इस पे ध्यान दीजिएगा। सो देखिए ये एक पूरा का पूरा प्रोसेस है, कोयला कैसे बनता है, स्वैम्प, फिर धीरे धीरे सेडिमेंटेशन होता है, रॉक्स मैंने आपको बताया जैसे लेयर बाय लेयर बनती चली जाती है और जो नीचे वाली लेयर है उस पर प्रेशर पड़ता चले जाता है, प्रेशर बनता चले जाता है एंड कोल बनता चले जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Biotic is not same as organic. जैसे कि अभी कंफ्यूजन आपकी दूर हुई है, ऐसे यहाँ पे भी कंफ्यूजन को दूर रखिए। बायोटिक और ऑर्गेनिक में भी दोस्तों फर्क होता है। अब आप बोले बायोटिक और ऑर्गेनिक तो सर सेम होता है, जी नहीं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की परिभाषा के अनुसार। अब देखो आप, आप बोलो कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी क्या हमें? अरे नहीं भाई, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नहीं पढ़नी है आपको, बट एक चीज ध्यान रखनी है जो मैं अभी बता रहा हूं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के हिसाब से कोई भी बायोमोलिक्यूल जैसे कि carbohydrate, lipid, protein, nucleic acid, वो सभी चीजें जिसमें एटलीस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एटलीस्ट एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है। अब मैं बोलूं एक कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड का मतलब क्या है? देखो ये रहा कार्बन, ये रहा हाइड्रोजन, इसका अगर मिनिमम एक भी बॉन्ड अवेलेबल है किसी भी सब्सटेंस के अंदर तो बोल दो उसको ऑर्गेनिक, आंख बंद करके। ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की परिभाषा बता रहा हूं। ऐसा कोई भी सब्सटेंस जिसमें एक भी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड अवेलेबल नहीं है उसको क्या बोल दो? उसको बोल दो इनऑर्गेनिक, सिंपल। अब जैसे एग्जांपल NH4, अब ये जो NH4 है इसमें कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड नहीं है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है, तो इनऑर्गेनिक। NaCl, सोडियम क्लोराइड, अभी सोडियम क्लोराइड क्या है? सोडियम क्लोराइड कुछ नहीं बल्कि कार्बन हाइड्रोजन का बॉन्ड नहीं है, NaCl का बॉन्ड है। कार्बन डाइऑक्साइड सबसे इजी, आप जानते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में तो हम लोग you know day to day में सुनते ही रहते हैं। Carbon dioxide is carbon and oxygen का बॉन्ड, नॉट कार्बन एंड हाइड्रोजन का बॉन्ड। सो जहां पर भी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड मिले वो क्या बन जाता है? ऑर्गेनिक, याद रखना। एंड जहां पर भी ये लैक करेगा वो क्या बन जाता है? Inorganic. I hope so I made my point clear. चलिए एक बार एग्जांपल से देखते हैं इसको। फॉर एग्जाम्पल, कई बच्चों को एक चीज लगती है कि सर अबायोटिक जो होता है वो इनऑर्गेनिक होता है, क्योंकि कई किताबों में भी ऐसा ही लिखा हुआ है, और बायोटिक जो होता है वो ऑर्गेनिक होता है। जी नहीं, ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। तो सही स्टेटमेंट क्या है जी? सही स्टेटमेंट ये है, चाहे बायोटिक हो चाहे अबायोटिक हो, इन दोनों में ही ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक दोनों ही मौजूद हैं। यानी अबायोटिक में भी ऑर्गेनिक होता है एंड इनऑर्गेनिक होता है। चलिए अब मैं इसको एग्जांपल से समझाता हूं। आप और मैं बायोटिक हैं, हाँ या ना? पहले तो ये बताओ। बिल्कुल हाँ भाई, मैं तो बायोटिक हूं, आपका पता नहीं। तो बायोटिक तो हैं हम लोग, जीवित हैं हम लोग। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आपके शरीर में, मेरे शरीर में 70% क्या है? तो हम बोलते हैं ना 70% हमारे शरीर में पानी है। पानी का मतलब क्या हुआ? H2O। और H2O मतलब क्या हुआ? There is no carbon hydrogen bond. और कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है तो इसका मतलब हमारे शरीर में इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस मौजूद हैं। बिल्कुल यहां से एक चीज पता चलती है। बट सिर्फ इतना ही नहीं, यही नहीं दोस्तों, एक चीज और समझो कि हमारे शरीर में कई सारे ऑर्गेनिक चीजें भी मौजूद हैं, यानी कार्बन हाइड्रोजन के बॉन्ड्स भी अवेलेबल हैं। So as a human biotic चीजों में दोनों चीजें होती है, ऑर्गेनिक भी होता है, इनऑर्गेनिक भी होता है। सिमिलरली अबायोटिक चीज भी जो होती है, नॉन लिविंग कंपोनेंट भी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों से मिलकर के बना है। चलो एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले तो मुझे बताओ ये दोनों अबायोटिक हैं या बायोटिक है? भैया दोनों फर्टिलाइजर हैं और फर्टिलाइजर दोनों ही अबायोटिक हैं। बट एक चीज देखो, यहीं पर अगर आप यूरिया का फॉर्मूला जाके चेक करोगे और यूरिया के बारे में पढ़ोगे तो पता चलेगा ये ऑर्गेनिक सब्सटेंस है। मेरे कहने का मतलब है यूरिया ऑल दो अबायोटिक होने के बावजूद भी ऑर्गेनिक है, एंड अमोनिया ऑल दो अबायोटिक होने के बाद ये इनऑर्गेनिक है। चलो एक बार एग्जांपल से समझते हैं। भैया दोनों ही प्लास्टिक्स हैं और प्लास्टिक का मतलब क्या होता है आप जानते हो, अबायोटिक। तो अबायोटिक दोनों है, बट एक प्लास्टिक इनऑर्गेनिक है, एक प्लास्टिक ऑर्गेनिक है। चलो एग्जांपल से समझते हैं। ये जो प्लास्टिक है ये सिंथेटिक केमिकल से बनाया गया है और सिंथेटिक केमिकल से बनाया गया प्लास्टिक इनऑर्गेनिक है। Very you know difficult to decompose also, क्योंकि इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो होते हैं वो डिकम्पोज होने में या ब्रेक डाउन होने में उनको टाइम लगता है in comparison to organic matter, ये आप जरूर बोल सकते हैं। अच्छा, आजकल एक नया टर्म आ गया है बायोप्लास्टिक, न्यूज में भी था, करंट अफेयर्स में भी रहा, यूपीएससी कभी भी पूछ सकता है आपसे, ध्यान दीजिएगा। बायोप्लास्टिक, बायोप्लास्टिक का मतलब क्या है? ऐसा प्लास्टिक जो कि खाने वाली चीजों से बना है। जैसे खाने वाली चीजों से अगर मैं बोलूं, आप आलू को काटिए और उस पर सफेद सफेद देखेंगे, चावल में सफेद सफेद एक कंपोनेंट देखेंगे, उसे हम क्या बोलते हैं आप लोग जानते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं स्टार्च। ऐसी चीजें जिसमें स्टार्च मिलता है, या फिर मैं बोल सकता हूं इजी भाषा में ग्लूकोज मिलता है, और इजी बोले तो सेलुलोज मिलता है, वो सभी कुछ भी मीठा पदार्थ मिलता है, आप ऐसा मान लीजिए गन्ने से भी बन सकता है, है ना, लकड़ी के टुकड़े से भी बन सकता है, कोई भी खाने पीने की चीजों में आप जानते हैं शुगर्स कंटेंट तो होते ही हैं, उनसे आप बायोप्लास्टिक बना सकते हैं। और ये बायोप्लास्टिक जो है कंपोस्टेबल है, रिसाइकलेबल है, and the best part is ये ऑर्गेनिक है। बोलो ऑर्गेनिक कैसे? क्योंकि ये बना किन चीजों से? खाने पीने वाली चीजों से। और ये खाने वाली चीजें जितनी भी हैं ये किससे बनी है? ऑब्वियस सी बात है, this is derived from plants या एनिमल्स। और प्लांट से अगर डिराइव्ड है तो प्लांट्स खुद में बायोटिक चीजें है और इसमें ऑर्गेनिक मैटर अवेलेबल है। सो अल्टीमेटली ऑर्गेनिक प्लास्टिक नाम की भी चीज आ चुकी है। मेरे को बस आपको इतना बताना है। और अभी मैं इसको वाइंड अप करता हूं। Environment वो सभी चीजें जो आपके इर्द गिर्द मौजूद है 360 डिग्री, चाहे बायोटिक है चाहे अबायोटिक है। बायोटिक अबायोटिक मैंने आपको क्लियर कर दिया है टिपिकली टेक्निकली क्या हो सकता है। और एक चीज ध्यान रखिएगा, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में फर्क होता है, चाहे वो बायोटिक है चाहे वो अबायोटिक है, दोनों में ही ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस मौजूद होते हैं। चलिए now let us jump to our new topic, what is habitat. अभी आप बोलेंगे ये सारे टर्म्स, क्योंकि देखो ये कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि यूपीएससी कई बार ऐसे क्वेश्चंस पूछ भी चुका है। मैं आपको आगे क्वेश्चंस भी कराऊंगा, पीवाईक्यूज भी करवा रहा हूं, बट एक चीज ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चंस पूछे भी गए हैं, टाइमली बेसिस पे पूछे गए हैं। And the best part is ये कंसेप्ट्स बार बार रिपीट होते हैं, तो एक बार अगर आपने समझ लिया, once and for all you will be clear with these concepts. चलिए तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं अभी। सबसे पहला, मान लीजिए आपको यूपीएससी की तैयारी करनी है, तो मुझे बताओ आपको यूपीएससी की तैयारी करने कहाँ आना होता है। और ऐसा देखो आजकल तो वैसे जनरली ये सब चीजें एक्सेप्टेबल नहीं है, आजकल तो आप ऑनलाइन बैठ के जैसे अभी देख रहे हैं मेरी वीडियोस वो सब है, बट हाँ एक ऐसा माना जाता है कि Delhi is the hub, Delhi को हम हब मानते हैं। ओल्ड राजेंद्र नगर आप जानते हैं, एस्पिरेंट्स मूवी में आपने देखी होगी वो गलियां, मैं खुद दिल्ली का हूं तो मैं जानता हूं ओल्ड राजेंद्र नगर को, करोल बाग के आसपास वाला एरिया है। एंड ओ आर एन में आप जाते हैं, वहां पे आप देखेंगे लाइन से कोचिंग यू नो इंस्टीट्यूट्स लगे हुए हैं, एकदम ऐसा लाइन से लगे हुए हैं। अब आप यहाँ पे आकर के पढ़ाई क्यों करते हैं? क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पे माहौल मिलता है, यहाँ पे एक एटमॉस्फेयर मिलता है। वैसे तो मैं आपको बताऊं ओ आर एन से जितना दूर रहो बेहतर है। क्यों? क्योंकि वहां पे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, क्योंकि आजकल ना ये जो इंफॉर्मेशन के एज में मिस इंफॉर्मेशन सबसे ज्यादा वहीं फैलती है। खैर बच्चे आते हैं वहां पे, हब मानते हैं, और सबसे पहले आते ही अपनी कोचिंग डिसाइड करते वक्त वो एक चीज का और ध्यान देते हैं कि उनको रहना कहाँ है, यानी कि पीजी या फिर रेंटल हाउस या फिर कोई भी जगह जहां पे वो रहेंगे, वो ध्यान में जरूर रखते हैं। क्यों? क्योंकि सामान वामान रखना है। अब मुझे आप एक जल्दी से बात बताओ कि अगर आप यहाँ पे अपनी यूपीएससी की कोचिंग करने आए हो तो किन चीजों का ध्यान रखोगे रेंट पे पीजी लेते वक्त या घर लेते वक्त? हर व्यक्ति को अपना घर सबसे प्यारा लगता है और वो घर लेते वक्त कुछ चीजों का ध्यान रखता है। वो क्या-क्या चीजें हैं आप भी अपना बारे में सोचिए, अपने माँ बाप से पूछिए तो आपको पता चलेगा। वो ये बोलेंगे कि बेटा देखो ऐसा है, जो पीजी लो वो कोचिंग के नजदीक हो, यानी कि नियर टू कोचिंग हो। क्यों ऐसा ना हो कि आपको एक एक घंटे ट्रैवल करके जाना पड़ रहा है, पढ़ाई की स्टेज है, आपका टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज हम क्या बोलेंगे, फूड इजीली अवेलेबल हो। भाई ऐसा नहीं खाने पीने के लाले पड़ जाएं, इलेक्ट्रिसिटी चौबीसों घंटे आती हो, सातों दिन आती हो, ऐसा ना हो कि वाईफाई ही ना चले तो ऑनलाइन वीडियोस भी कैसे देखेंगे, मटेरियल एक्सेस कैसे करेंगे, गर्मी में थोड़ी बैठोगे। आप चाहते हो कि वहां पर क्या आए, यू नो वहां पर फोटोशॉप की दुकान, बुक्स की दुकान इजीली हो।
मेरे कहने का मतलब है हर व्यक्ति अपने घर को चूज करते समय कुछ चीजों का ध्यान देता है, वो उसकी प्रेफरेंस होती है। हर व्यक्ति की प्रेफरेंस होती है तो जानवरों की भी प्रेफरेंस होती है मेरे भाई। जब जानवर अपना घर चूज करता है तो याद रखना वो नेचुरली कुछ Environment में रहने का पसंद करता है, यानी चाहे वो ऑर्गेनिज्म है चाहे वो पॉपुलेशन है। अब ऑर्गेनिज्म और पॉपुलेशन में क्या फर्क है आगे डिटेल में कवर करेंगे, बट अभी के लिए इतना समझ लो कि एक जानवर या एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म और कई सारे स्पीशीज सेम है अगर, और कई सारे इंडिविजुअल्स एक साथ खड़े हो जाए तो हम उन्हें बोलते हैं पॉपुलेशन। अभी के लिए इतना समझिए, बाकी मैं डिटेल्स में आगे आपको कवर कराऊंगा जब हम इकोलॉजी को डिटेल में पढ़ेंगे। बट अब इतना समझ लीजिए, चाहे एक इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, ये ना एक तरीके के you know environment में रहना पसंद करते हैं, एक तरीके की जगह में रहना पसंद करते हैं। नेचुरली उनको वो चीजें पसंद आती हैं। और वो नेचुरली चीजें क्यों पसंद आती हैं? क्योंकि वो जगह उसे ऐसे रिसोर्सेस देती हैं। कैसे रिसोर्स देती हैं? Sunlight is a very important resource, water, food to eat, prey, भैया खाने पीने के लाले ना पड़ जाएं, तो ऐसी कुछ जगहें होती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर होगा। अब द बात यहां पे ये बोली जा रही है कि वो वहां पे नेचुरली प्रेफर करते हैं और फिर धीरे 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 वो उनका घर बन जाता है। मेरे कहने का मतलब क्या है कि नेचुरली वो वहां रहना चाहते हैं, उनकी प्रेफरेंस होती है, धीरे धीरे वो वहीं बस जाते हैं और फिर सालों साल वो वहीं रहते हैं और उनका वो घर बन जाता है। यानी कि आप आए थे दिल्ली पढ़ाई करने और फिर आपको इतना पसंद आया कि आपने वहीं पे एक घर खरीद लिया, अब आपका परमानेंट रेसिडेंस वहीं बन गया। ऐसा ही परमानेंट एड्रेस और रेसिडेंस हैबिटेट कहलाया जाता है एक ऑर्गेनिज्म का, ये ध्यान रखिएगा। तो देखिए एक बार इस वीडियो में भी आपको क्लैरिटी से यहाँ पे दिखेगा, ये तीनों ही बेयर हैं, बट तीनों अलग-अलग जगह पे रहते हैं। एक स्नो पे रहता है, एक जो है you know forest में भाग रहा है, एक देखोगे ग्रासलैंड्स में घूम रहा है। तीनों अपनी अपनी जगह पर हैं। क्यों? सबकी प्रेफरेंस अपनी अपनी है, हर एक की प्रेफरेंस अपनी अपनी होती है भाई। ऐसा नहीं है कोई ठंड में रहना चाहता है, कोई गर्मी में रहना चाहता है, कोई बारिश वाले एरिया में रहना चाहता है, कोई धूप वाले एरिया में रहना चाहता है। ये सारी प्रेफरेंस उनकी इसलिए बनती है ताकि वो सर्वाइव कर सकें, एक स्पीशी अपने बेस्ट सर्वाइवल मोड में आ सके, इसलिए वो अपना घर चूज करती है। और याद रखना हैबिटेट क्या हुआ, फिर अगर मैं आपको हैबिटेट बोलूं तो समझ लो किसी के घर जाना है तो हैबिटेट हुआ। यानी कि मान लीजिए आपके दोस्त है, वो आपसे मिलने आया है, आप यूपीएससी की कोचिंग कर रहे हैं दिल्ली में, और वो आपसे मिलने आया, उसने आपको फोन किया और फोन पे उसने बोला भाई बहुत दिन हो गए यार मिले नहीं आप, आओ जल्दी से फटाफट मिलते हैं एक दिन। तो आप उसको कहाँ बुलाते हो? आप उसको बोलते हो कि भाई एक काम कर, मेरे घर के एड्रेस पे आ जा। यानी कि अगर उसको आपसे मिलना है तो उसको मिलने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? आपके घर। ऐसे ही अगर आपको लायन से मिलना है तो ऐसा नहीं है लायन आपको बैठा हुआ मिल जाएगा घर की बालकनी में, आपको जाना पड़ेगा फॉरेस्ट। क्यों? Forest is the habitat of lion. For example अगर मैं बोलूं चीता, आप चीता से मिलने जाओ और चीता से मिलने के लिए कहाँ चले जाओ, घने जंगलों में चले जाओ, एकदम घने जंगल जाओ, बड़े बड़े पेड़ हैं, आपको चीता नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि चीता की खासियत है, चीता हमेशा ग्रासलैंड्स में मिलेंगे आपको, बहुत बड़े घने जंगल नहीं होने चाहिए वहां पे। जैसे कि अभी आप जानते हैं कि चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोग्राम चलाया जा रहा है, आगे हम लोग जब स्पीशीज के बारे में पढ़ेंगे तो मैं आपको और डिटेल्स में उसको आपको बताऊंगा, प्रीलिम्स में क्या पूछा जा सकता है, एक मेंस का क्वेश्चन भी करेंगे वहां से। पर अभी के लिए ये सुनिए कि चीता रीइंट्रोडक्शन प्रोग्राम है। नाइनटीन फिफ्टीज में भी चीता जो थे भारत से विलुप्त हो चुके थे, खत्म हो चुके थे। फिर क्या हुआ, अभी मोदी सरकार ने नामीबिया और साउथ अफ्रीका से चीता को इंपोर्ट कराया है, यानी कि वहां से हम लोग लाए हैं और अपने कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में उसको रीइंट्रोड्यूस करा रहे हैं। कूनो नेशनल पार्क ही क्यों चूज किया, क्यों नहीं रणथंभौर और क्यों नहीं काजीरंगा नेशनल पार्क चूज किया, इसके पीछे का रीजन बताओ। क्योंकि साउथ अफ्रीका और नामीबिया के लाए गए जो चीता हैं उनका हैबिटेट ऑलमोस्ट सिमिलर है, कहां पर, कूनो में। और कूनो में प्रे की अवेलेबिलिटी अच्छी है, फूड की अवेलेबिलिटी अच्छी है, पानी का सोर्स एकदम पास में है, तो क्या है उसको घर जैसी फीलिंग दे रहे हैं हम, ताकि वो घर उसको मिलेगा तो फिर वो बच्चे पैदा कर सके, अपनी रिप्रोडक्शन करके आगे जनरेशन को बढ़ा सके। और अगर मान लीजिए उसने बच्चे पैदा करे और उसके बच्चों ने भी बच्चे पैदा कर दिए, उसको बोलते हैं हम लोग सक्सेसफुल रीइंट्रोडक्शन। सक्सेसफुली वो रीइंट्रोड्यूस हो चुका है फिर भारत में, उसकी जनरेशन आगे बढ़ गई हैं, अब वो अडेप्ट कर चुका है भारत के अंदर। तो अभी हम लोग पूरा चाहते हैं कि वो अडेप्ट करे, बट कई सारे मर गए। वो मरने के पीछे के रीजंस हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। But yes, my point is, you know, ecologist जो होते हैं, क्यों उन्होंने एक ऐसा ही हैबिटेट चूज किया, क्योंकि ग्रासलैंड्स होने बहुत जरूरी है। चीता जो है अपना शिकार भाग करके पकड़ता है। आप चीता के सामने ला करके ऐसे मीट पकड़ दो और ले भैया हिरण खा ले, वो खाएगा नहीं। क्यों नहीं खाएगा? क्योंकि चीता को अपनी एनर्जीज को निकालने के लिए भागना पड़ता है, और अगर घने जंगल होंगे तो वो भाग नहीं पाएगा, भाग नहीं पाएगा, सर टकराएगा उसका। इसीलिए ग्रासलैंड्स होने जरूरी है। यानी कि हर स्पीशी का अपना अपना एक घर होता है, आप समझ पाओ। जैसे फॉर एग्जाम्पल डॉल्फिन, डॉल्फिन को अब आप देखो, डॉल्फिन दो तरीके की होती है, एक तो होती है इरावड़ी, पढ़ेंगे आगे, एक होती है गैंगेटिक। अभी गैंगेटिक डॉल्फिन आपको फ्रेश वाटर में मिलेगी, स्वच्छ पानी में मिलेगी, साफ पानी में मिलेगी। और अगर यही चीज मैं बोलूं इरावड़ी, तो ये आपको ब्रैकिश वाटर में मिलेगी, नमकीन पानी में मिल जाएगी इरावड़ी डॉल्फिन। तो हर एक का अपना अपना एक हैबिटेट है। आई होप आप ये पॉइंट अच्छे से समझ चुके हैं। सो अगर आपको किसी भी ऑर्गेनिज्म को ढूंढने जाना है, उसके हैबिटेट पे पहुंच जाइए। हैबिटेट उसका घर है और उसके घर में वो रहता है। क्यों? क्योंकि वो नेचुरली वहां पे प्रेफर करता है रहना। मछली को आप ले जा करके पेड़ पे नहीं लटका सकते, सिमिलरली वल्चर्स को आप डुबकी नहीं लगवा सकते, क्योंकि सबका अपना अपना एक हैबिटेट मौजूद है। चलिए एक बार इस इमेज से भी देखते हैं। आप देखिए एक्वेटिक इकोसिस्टम में अलग-अलग तरीके के जानवर जो हैं मौजूद हैं। ठंडे इलाके में you know polar bears मौजूद हैं, यही चीज ग्रासलैंड्स के अंदर चीता मौजूद है। यहीं पे आप देखिए फॉरेस्ट इकोसिस्टम में अलग-अलग तरीके के जानवर मौजूद हैं। अच्छा, यहां से क्वेश्चन आता है, क्या एक हैबिटेट यानी कि एक घर में एक से ज्यादा ऑर्गेनिज्म रह सकते हैं? अरे भाई अपने घर में देखो, अपने घर में एक बार झांक के देखो, आपके घर में मेरे घर में अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार के ऑर्गेनिज्म रहते हैं कि नहीं रहते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप एक ही घर में मम्मी पापा है ना, अलग अलग लोग रहते हैं, बहन भाई, तो हम सब क्या है, ऑर्गेनिज्म ही तो हैं। एक ही घर के अंदर कितने सारे ऑर्गेनिज्म रह सकते हैं, इसकी कोई परिभाषा है नहीं। इसलिए a single habitat can be suitable for multiple organism, but हाँ सिमिलर नीड्स हैं, उनकी नीड्स बिल्कुल सिमिलर है, उसी तरीके की नीड्स है similar. I am not saying same, देखो फर्क है, सेम और सिमिलर में फर्क है। मैं सिमिलर नीड्स की बात कर रहा हूं। जैसे फॉर एग्जांपल एक सिंगल ट्री पे आप देखो मल्टीपल ऑर्गेनिज्म रहते हैं। जैसे अगर आप ये पेड़ देखो, इस पेड़ के टॉप मोस्ट एरिया पे कुछ आपको पक्षी मिलेंगे जो बिल्कुल अलग तरीके के मिलेंगे। इसकी बार्क पे आप देखो टर्माइट्स मिलेंगे, दीमक लगी हुई मिलेगी, ये अलग जानवर है। यहीं पे स्क्वेरल भी रहती है अपना बना के, यहीं पे आप देखो आउल भी रहता है, यहीं पे आप देखो वुड पैकर भी हो सकती है, ठीक है। इसकी रूट्स में आप देखो एंट्स मिलेंगी, लाल काली चींटियां मिलेंगी। मेरे कहने का मतलब यह है एक पेड़ एक हैबिटेट है। ये बात तो आप जानते हो कि एक पेड़ एक हैबिटेट है। और एक पेड़ एक हैबिटेट क्यों माना गया है? क्योंकि वो घर है कई सारे जानवरों का, कई सारे जानवर एक साथ वहां पे रह सकते हैं। तो आप ये बात समझ लीजिए, एक ही हैबिटेट में मल्टीपल ऑर्गेनिजम्स कैन सर्वाइव। और भाई बिल्कुल बेस्ट एग्जांपल अगर आपको समझना है, पानी, वाटर, वाटर खुद में अपने आप में aquatic area is a habitat. और यहाँ पे सोचो कितने पानी के अंदर स्पीशीज हैं। ऐसा माना जाता है, मैं आपको बता रहा हूं, 90% स्पीशीज के बारे में तो हमें पता भी नहीं है आज तक जो पानी में पाई जाती है। आप सोच के देखिए भिन्नता कितनी है, कितनी विभिन्नता है, कितनी वेराइटी है। So the whole point is multiple organisms can survive and can live, but similar needs होनी जरूरी है, बिल्कुल अपोजिट नीड्स नहीं हो सकती। चलिए, क्या एक हैबिटेट स्मॉल हो सकता है, लार्ज हो सकता है? हाँ जी भैया, habitat can be as small as a drop of water. Water की ड्रॉपलेट भी एक हैबिटेट है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कौन रहता है? बैक्टीरिया। मान लो आप अगर इसको देखो, एक छोटा सा बरो ग्राउंड, इसमें ये रह रहा है, ये इसका घर है। आपने देखा होगा चूहे होते हैं, माउस होते हैं, बड़े बड़े छुछुंदर टाइप से, ये अंदर सांप होते हैं, ऐसे होल्स में रहते हैं, ये उनका घर है। और यहीं पे अगर मैं आपको बात करूं, ये देखो डियर, ये एकदम राजाओं की जिंदगी जी रहा है, पूरा फॉरेस्ट इसका क्या एक घर। तो habitat is you know again वैसे तो वेल डिफाइंड है, बट हैबिटेट को जब आप बात करते हो तो वो छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, एक पेड़ भी हो सकता है, एक पत्ता भी हो सकता है, पत्ते के ऊपर भी चार तरीके के अलग अलग तरीके के जानवर रह सकते हैं। सो इट ऑल डिपेंड्स कि हम किस पर्सपेक्टिव से इस Environment को पढ़ रहे हैं, क्या देखना चाह रहे हैं। तो habitat can be small, habitat can be large. चलिए फटाफट से देखते हैं Environment वर्सेस Habitat. Environment और हैबिटेट में क्या फर्क है? देखिए Environment के अंदर हैबिटेट आता है, ये पहले पॉइंट जो आपको है क्लैरिटी से समझना पड़ेगा कि habitat is a part of environment. चलो मैं एक और चीज बताता हूं। देखो Environment के अंदर कुछ सिचुएशंस बन सकती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल Environment में दो चीजें हैं, अबायोटिक और बायोटिक। तो जरूरी तो नहीं है Environment में हर जगह बायोटिक मिले ही मिले, ऐसी कुछ जगह हो सकती है ना जहां पे सिर्फ अबायोटिक ही अवेलेबल हो, बायोटिक हो ही ना। देखो Environment की वो सभी जगहें जहां पे अबायोटिक एंड बायोटिक दोनों मिलती हैं उसको आप Habitat कहते हो, और Environment की वो सभी जगहें जहां बायोटिक नहीं बल्कि सिर्फ अबायोटिक मिलती हैं, जैसे पोल्स पर लाइफ इज नॉट पॉसिबल, बहुत ज्यादा डीप ट्रेंचेस में लाइफ इज नॉट पॉसिबल, ऐसी जगहों पे जहां लाइफ पॉसिबल ही नहीं है या फिर बायोटिक है ही नहीं, सिर्फ अबायोटिक कंपोनेंट ही है, सिर्फ पृथ्वी का एक हिस्सा ही है, उसको आप क्या बोलोगे? उसको आप बोलोगे abiotic component of your environment. So my point is, वो Environment तो है बट वो Habitat नहीं है जहां पे लाइफ नहीं है। Habitat में लाइफ होनी जरूरी है। So habitat is a place where abiotic and biotic both are present, and environment is a place जहां पे हो सकता है ये भी हो, हो सकता है ये ना भी हो, बट Environment का वो हिस्सा जहां पे बायोटिक और अबायोटिक दोनों होता है वो Habitat बन जाता है, और वो हिस्सा जहां पे Environment में बायोटिक नहीं है वो सिर्फ Environment का ही एक पोर्शन है। चलिए इस टेबल से इसको और बेटर क्लियरिटी आपको मिल जाएगी। देखिए Habitat में लाइफ इज एसेंशियल, होनी जरूरी है, यानी बायोटिक होगा ही होगा अबायोटिक के साथ ऑब्वियसली, बट Environment में it is not necessary, I am saying necessary नहीं है। Environment में दो पॉसिबिलिटी बनती है, बायोटिक और अबायोटिक, या फिर बायोटिक सॉरी या फिर सिर्फ अबायोटिक ओनली। तो बायोटिक और अबायोटिक अगर दोनों मिलता है तो ऑब्वियसली इट बिकम्स Habitat, और सिर्फ अबायोटिक मिलता है तो आप बोल सकते हैं इसको क्या, it is only a part of environment. अच्छा जी, ऑल हैबिटेट्स आर Environment. क्यों? क्योंकि Environment बहुत बड़ा टर्म है और उसका छोटा हिस्सा है Habitat. जैसे मैं बोलूं सुपर सेट है Environment और उसके छोटे छोटे सबसेट्स हैं आपके Habitat. अच्छा, बट जरूरी नहीं है कि सारे Environment जो है Habitat बने। क्यों? क्योंकि वो एरिया जहां पे अबायोटिक ही है और बायोटिक है ही नहीं, वो कभी भी Habitat नहीं बन सकता। तो इट इज नॉट कंपलसरी कि सारे Environment के हिस्से Habitat ही बने। अच्छा, Habitat जो होता है ना, याद रखना, it is preference of one particular type of species. मैं नहीं कह रहा हूं इससे ज्यादा नहीं रह सकती, मैं बोल रहा हूं प्रेफरेंस होती है, एक तरीके की प्रेफरेंस है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बोलूं, आप जो हैं जंगल में रहना पसंद नहीं करते हैं, आप कहां रहना पसंद करते हैं? अर्बन एरियाज में, या आप रहना पसंद करते हैं घरों में। आप क्यों नहीं पेड़ों पे टंग के रहते हैं? क्योंकि आपकी प्रेफरेंस है घर में बैठना। बट शेर क्यों नहीं हमारे घर में बैठता है? क्योंकि उसकी प्रेफरेंस है जंगल में घूमना। तो एक तरीके की स्पीशी की प्रेफरेंस होती है एक तरीके का घर।
बट अगर Environment की बात करो, Environment तो बहुत बड़ा है और इस इतने बड़े Environment में कई सारी तरीके की स्पीशीज एक साथ रह सकती हैं। ये डिफरेंस की बात हो रही है अगेन जब हम कंपैरिजन कर रहे हैं। अब आप मुझसे ये मत बोलिएगा, आपका सवाल ये आ सकता है कि सर फॉरेस्ट जो है वो अपने आप में एक हैबिटेट है। आ, मैं बोलूंगा बिल्कुल एक हैबिटेट है, घर तो है और उसमें कई सारी तरीके की स्पीशीज रहती हैं। तो अब आप बोलोगे कि सर वो Environment है हैबिटेट। अरे मैं ये कहना चाहता हूं कि जब आप डिफरेंशिएट करते हो हैबिटेट और Environment में, तब हम बोलते हैं कि भैया हैबिटेट एक तरीके की प्रेफरेंस होती है एक स्पीशीज की, Environment में कई सारी स्पीशीज एक साथ रहती है। तो Environment एक बहुत बड़ा टर्म हो जाता है जब हम हैबिटेट के सामने बात करते हैं। अच्छा एक चीज बताओ, आपका जो घर है वो इंडिया को चलाता है क्या, या इंडिया में जो हो रहा है उसका असर आपके घर तक पड़ता है? अब आप ऐसा बोल सकते हैं कि नहीं sir, one man can create a difference, बिल्कुल ये बात सही है, बट प्रॉपर्टीज नहीं चेंज कर सकता। यानी कि एक इंडिविजुअल ब्रह्मांड में जो चल रहा है उसको बदल नहीं सकता, बल्कि ब्रह्मांड में जो हो रहा है वो एक इंडिविजुअल के ऊपर इंपैक्ट ज्यादा अच्छे से डाल सकता है। सो यस, हैबिटेट क्योंकि स्मॉल होता है, हैबिटेट एक छोटा पोर्शन होता है Environment का, so habitat can not govern the property of environment, बल्कि Environment जो है हैबिटेट की प्रॉपर्टीज को गवर्न करता है। चलिए वापस से आपकी लर्निंग का समय है, देखते हैं आपको कितना समझ में आया है। क्वेश्चन देखिए, which of the following best describes the difference between habitat and environment. इन दोनों के बीच का एक डिफरेंस आपसे पूछा गया है। पहला ऑप्शन कहता है an environment always has a life in it, जबकि हैबिटेट में नेसेसरली हो ना हो, गलत हो गई ना स्टेटमेंट। Environment में वो हिस्से होते हैं जहां पे बायोटिक और अबायोटिक हो सकता है या सिर्फ अबायोटिक हो सकता है। तो नेसेसरली लाइफ कहां मौजूद होती है? हैबिटेट में। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। सेकंड वो कहता है habitat is a preference of many species and environment is a preference of only one species. गलत, बल्कि उल्टा लिखी हुई है स्टेटमेंट। हैबिटेट जो है वो प्रेफरेंस होती है एक तरीके की स्पीशी की और Environment कई सारी तरीके की स्पीशी। अच्छा ये वाला देखिए, D option, habitat governs the properties of environment. Habitat जो है यानी कि आपका घर जो है इंडिया चलाता है, अरे नहीं भाई, habitat never governs the properties of environment, बल्कि Environment गवर्न्स द प्रॉपर्टीज। सो ये भी गलत हो गया। So option C is the answer. Yes, all habitats are environment, but जरूरी नहीं है सारे Environment हैबिटेट हो। आई होप सो ये आपको क्लियर होगा। चलिए फाइनली अब थर्ड टर्म की बात करते हैं, व्हाट इज इकोसिस्टम। दोस्तों इकोसिस्टम क्या होता है, जल्दी से देखिए। इकोसिस्टम जो है इस व्यक्ति के द्वारा, इन व्यक्ति के द्वारा यहाँ पे बताया गया था, इनका नाम है एजी टैंसले। एजी टैंसले एक इंग्लिश बॉटनिस्ट थे। 1935 में इन्होंने बताया था इकोसिस्टम क्या होता है। इकोसिस्टम कुछ नहीं बल्कि स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है नेचर का, यानी कि इस पर्यावरण के अंदर एक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है। अब देखिए स्ट्रक्चरल यूनिट का मतलब क्या है, ये सभी you know land, पेड़ पौधे, ये माउंटेन्स, ये रॉक्स, ये झरने, ये स्ट्रक्चरल यूनिट है। और फंक्शनल यूनिट क्या है? कैसे एनर्जीज आपस में एक्सचेंज होती है। आप देखिए, मैं अभी इतनी देर से कॉन्टिन्यूसली बोल रहा हूं, मैंने एक बार भी ये नहीं सोचा कि मुझे सांस लेनी है। ये पूरा का पूरा ऑक्सीजन जो है अवेलेबल है इस Environment में, तो ऑक्सीजन को मैं इनहेल कर रहा हूं, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल कर रहा हूं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स मेरी बॉडी के होते हुए घूम रहे हैं। ये सब चीजें Environment में मौजूद है, यानी कि ये फंक्शनल है। फंक्शनल मतलब यहाँ पर लाइफ इजीली पॉसिबल है, और ये स्ट्रक्चरल भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फिजिकल एलिमेंट्स भी मौजूद हैं। सो यहाँ पे क्या बोला जाता है, याद रखिएगा, इकोसिस्टम क्या। जब भी बात करी जाए इकोसिस्टम की तो सिर्फ एक चीज याद रखनी है, बायोटिक प्लस अबायोटिक आपस में इंटरैक्ट कर जाएं, इंटरैक्शन हो जाए। किसके साथ? बायोटिक का बायोटिक के साथ, बायोटिक का अबायोटिक के साथ एक इंटरैक्शन हो जाए तो उसको बोलते हो ecosystem. Interaction is the keyword here. ये आपस में मिल करके जो हमने बोला था ना कि Environment क्यों होता है, हैबिटेट और इकोसिस्टम को जन्म देता है। सो एक्चुअल में ये इंटरैक्शन बहुत जरूरी है। अब देखिए एक बार ये आपको वीडियो में दिखेगा, बायोटिक का बायोटिक के साथ इंटरेक्शन है, ये दोनों बायोटिक हैं, इन दोनों का आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन है। अब देखिए यहाँ पे जो मैरीगोल्ड फ्लावर है, ये सूरज के डायरेक्शन से अपने डायरेक्शन को चेंज कर रहा है। This is biotic interaction with abiotic. So दोनों ही इकोसिस्टम है। अच्छा जी, बायोटिक और अबायोटिक जो है ये दोनों न्यूट्रिएंट साइकिल से लिंक्ड हैं, एनर्जी फ्लो से लिंक्ड हैं, यानी कि ये क्या है, इंटरकनेक्टेड हैं और इंटरडिपेंडेंट हैं। ये इकोसिस्टम इस तरीके से जुड़ा हुआ है, सब कुछ एक साथ इस तरीके से जुड़ा हुआ है कि एक साइकिल फॉर्म करता है, ये ध्यान रखिए। और इसी साइकिल को जो बायोटिक और अबायोटिक के बीच में चल रहा होता है, इसे हम कहते हैं इकोसिस्टम। तभी बोला जाता है कि आप यहां पर देख सकते हैं इस पूरे के पूरे डायग्राम में ट्री इकोसिस्टम। देखिए ट्री जो है ऑक्सीजन छोड़ रहा है, ये ऑक्सीजन जो है you know animals और ह्यूमंस जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं इसको कंज्यूम करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो है प्रोड्यूसर यानी कि प्लांट यूज करता है। आप जानते हैं बचपन में हम लोगों ने एक चीज पढ़ी थी, किस चीज के लिए, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के लिए। फिर सन से अपनी एनर्जी इसको लेता है, यहां से बारिश होती है, पानी आता है, ये पानी रूट्स लेते हैं, फिर यहां से वो ट्रांसपायर करता है, यानी कि एक पूरा का पूरा प्रोसेस है जहां पे लाइफ मौजूद है। Life is the essential component of your ecosystem, ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी इंटरकनेक्टेड और इंटर you know dependency की वजह से एक ऐसी चीज बोली जाती है कि अगर एक इकोसिस्टम में कहीं पर प्रॉब्लम आई तो it is going to affect other ecosystems. Why they all are joined with each other. अब आप बोलो ये सब आपस में ज्वाइंट है, जी हाँ, ये सब सटली एक दूसरे से ज्वाइंट है। जैसे एग्जांपल बताता हूं, अमेज़न रेन फॉरेस्ट है, Amazon rain forest in Brazil. अभी वहां पे क्या हुआ था, इनिशियली करंट अफेयर्स की न्यूज थी, वहां पे आग लग गई। आग लगने की वजह से वहां से धुआं निकला। ऐसा बोला जाता है Amazon are also known as, अगर आपको पता हो, लंग्स ऑफ द अर्थ, यानी कि ये फेफड़े माने जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये ऑक्सीजन को बहुत ज्यादा रिलीज करते हैं। बट ऐसा बोला गया कि अभी हाल ही में they have become, they are no longer lungs of the earth. क्यों? क्योंकि यहां से पोल्यूशन ज्यादा निकला, क्योंकि एक तरीके से इंपैक्ट पड़ा पूरे वर्ल्ड को और पूरा वर्ल्ड सचेत हो गया। क्यों? क्योंकि इफेक्ट वहां आया, एक इकोसिस्टम में इफेक्ट आया तो पूरे इकोसिस्टम्स में you know इसका इंपैक्ट जाएगा। जैसे अभी हम आगे आने वाली जो स्लाइड्स हैं और जो लेक्चर्स होंगे उसमें एक चीज पढ़ेंगे, ओजोन होल हो गया आर्टिक और अंटार्कटिक पे, बट उसका इंपैक्ट इतना बड़ा हुआ कि विश्व के सारे नेशंस एक साथ पहली बार आपको देखने को मिलेंगे, सब इकट्ठा हो गए और सबने जी जान लगा करके ओजोन होल को कम करने की कोशिश करी। ऐसा क्यों? क्योंकि वो जानते हैं एक जगह का इंपैक्ट पूरे वर्ल्ड पे इंपैक्ट डाल सकता है। Why? Because they all ecosystems are connected, interdependent. अच्छा, यहीं से एक चीज और देखिए, इकोसिस्टम छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। अब जैसे इकोसिस्टम एक छोटी सी ड्रॉपलेट भी हो सकती है, क्यों? क्योंकि यहां पे भी बायोटिक और अबायोटिक का इंटरेक्शन है, यहां पर भी बैक्टीरिया जो है अपनी जिंदगी जी रहा है। एक बार्क ऑफ ट्री भी हो सकता है, क्यों? यहां पर भी टर्माइट्स मौजूद है, दीमक, और बायोटिक अबायोटिक का एक इंटरेक्शन है। और बड़े से बड़ा अगर मैं आपसे बोलूं इसमें कंपैरिजन में, तो बड़ा एक फॉरेस्ट भी हो सकता है, entire forest is a ecosystem. यहाँ पे कई सारे तरीके के जानवर एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, इवन अपने सराउंडिंग में अबायोटिक कंपोनेंट से भी इंटरेक्ट करते हैं। अब सवाल ये है क्वेश्चन में जो आपके दिमाग में आ रहा होगा हंड्रेड परसेंट कि सर एक बात बताओ, फिर हैबिटेट और इकोसिस्टम में क्या फर्क है? देखिए कोई फर्क नहीं है, एक चीज ध्यान रखनी है, दोनों में ही लाइफ जो है वो असेंशियल कंपोनेंट है, यानी जिंदगी दोनों में होनी जरूरी है, दोनों में ही बायोटिक और अबायोटिक मौजूद है। फिर फर्क क्या है हैबिटेट और इकोसिस्टम में? तो हैबिटेट जो है वो स्मॉल है, इकोसिस्टम्स जनरली, अब मैं अगेन आपसे बोल रहा हूं कंपैरिजन में, अब मुझसे ये मत बोलिएगा अभी आपने बोला था कि सर हैबिटेट स्मॉल भी हो सकता है, लार्ज भी हो सकता है, इकोसिस्टम स्मॉल भी हो सकता है, लार्ज भी हो सकता है। अरे भाई, जब आप कंपेयर करते हो इकोसिस्टम को हैबिटेट से, तब मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि इकोसिस्टम्स जनरली बड़े होते हैं, किसके कंपैरिजन में? हैबिटेट के कंपैरिजन में। हैबिटेट्स जो है छोटे होते हैं। और इसको अगर मैं दूसरे टर्म्स में बोलूं तो कई सारे छोटे छोटे हैबिटेट्स क्या बनाते हैं? एक सिंगल इकोसिस्टम, या बोल सकते हैं ecosystem is nothing but a larger habitat. क्या आप ये पॉइंट समझ पाए हैं? सो हैबिटेट और इकोसिस्टम में सिर्फ इतना ही फर्क है और इससे ज्यादा फर्क नहीं है, दोनों में लाइफ मौजूद है, लाइफ इज एसेंशियल कंपोनेंट। तो अगर मैं आपसे बोलूं जैसे एग्जांपल में, ये एक फॉरेस्ट है, ये एक ड्रॉपलेट है, तो a droplet of a water और फॉरेस्ट को अगर कंपेयर करें तो बताओ कौन सा इसमें हैबिटेट है, कौन सा इसमें इकोसिस्टम है। तो ऑब्वियसली बात है फॉरेस्ट इकोसिस्टम है और हैबिटेट ड्रॉपलेट जो है वो एक हैबिटेट है। अच्छा, हैबिटेट जो होते हैं वेल डिफाइंड होते हैं, जबकि इकोसिस्टम्स जो होते हैं they are not well defined, उतना ज्यादा डिफाइंड अच्छे से नहीं होते। ये इसका एक बेसिक डिफरेंस है। चलिए दोबारा से समय आ चुका है आपकी लर्निंग को समझने का, क्या आपने अभी तक जो पढ़ा आपको समझ में आया है, तो जल्दी से बताइए मेरे को फटाफट से, which one of the following is the best description of the term ecosystem. Ecosystem की बेस्ट डिस्क्रिप्शन क्या है? पहला पढ़ते हैं, क्या कहता है, a community of organisms interacting with one another, यानी कि बायोटिक बायोटिक में आपस में इंटरेक्शन हो रहा है। ठीक है, अच्छी बात है, बेस्ट डिस्क्रिप्शन पूछा गया है तो बायोटिक बायोटिक में कर रहा है, इकोसिस्टम का पार्ट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अच्छा, that part of the earth which is inhabited by living organisms, कहता है वो एरिया जहां पर लाइफ मौजूद है। हाँ भाई बिल्कुल, ये बात भी आपने सही कही, इनहैबिटेड बाय ऑर्गेनिजम्स का मतलब लाइफ और लाइफ का मतलब बायोटिक और अबायोटिक का आपस में इंटरेक्शन। फिर वो कहता है the flora and fauna of a geographical area, नहीं ये नहीं होता है, यानी कि वहां के जानवर और वहां के पेड़ पौधे, नहीं नहीं, अबायोटिक भी तो आता है। अब सी को पढ़ते हैं, a community of organisms together with the environment in which they live. हाँ, यहां पर ये डेफिनेशन काफी अच्छी लग रही है हमें, मैं I will go with the C. Why? ये कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स से हमें एक चीज शो कर दी इसने कि बायोटिक आपस में बायोटिक के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, और फिर बोलता है टुगेदर विद द environment, और Environment में आप जानते हो बायोटिक और अबायोटिक दोनों आता है, तो कहता है बायोटिक और अबायोटिक दोनों आपस में इंटरेक्ट करते हैं, इसी को तो हम क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम। चलिए दूसरा देखते हैं, the functional unit of nature is the ecosystem and the habitat is the subset of the ecosystem. ये इसमें क्वेश्चन में रॉन्ग पूछा गया है तो ध्यान रखना है। कहता है जो इकोसिस्टम है वो फंक्शनल यूनिट है नेचर की, यहां तक तो ठीक लग रही है मुझे स्टेटमेंट, बिल्कुल सही बात है, यही हमने पढ़ा था फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल यूनिट। और हैबिटेट जो है वो सबसेट है इकोसिस्टम का, बिल्कुल ये याद करो डायग्राम, ये रहा Environment और ये रहा हैबिटेट, तो habitat is a subset of the environment. तो भैया पहली स्टेटमेंट ठीक है, और अगर पहली स्टेटमेंट ठीक है तो आंसर नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि यहां पे तो रॉन्ग पूछा है, ये ध्यान रखना है एग्जाम में, कई बार ऐसे ही बच्चे गलत कराते हैं, इनकरेक्ट पूछते हैं, करेक्ट बताए जाते हैं। अच्छा जी, सेकंड देखिए, no single species is common between two different habitats. कहते हैं दो डिफरेंट हैबिटेट ले लेते हैं, एक पेड़ यहां ले लेते हैं, एक पेड़ यहां ले लेते हैं, कहते हैं कि कोई भी सिंगल स्पीशी ऐसी नहीं है जो इन दोनों पेड़ में कॉमन हो रहा है। क्या बात कर दी यार, दोनों में स्क्वेरल मिलती है, चाहे फॉक्स ले लो, फॉक्स सवाना में भी मिलता है और फॉक्स डेजर्ट में भी मिलता है। अरे कई सारे एलिफेंट कितनी जगहों पे मिलते हैं, कैसे कह सकते हैं हम लोग कि एक ही हैबिटेट में मिलता है? जी नहीं, नहीं, ऐसा कंपलसरी नहीं है। Yes, single species can be common in different habitats, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
तो ये स्टेटमेंट गलत है, तो टू गलत है, इसका मतलब आंसर ये तो नहीं हो सकता, एलिमिनेट करो। अच्छा, और फर्स्ट अगर सही है, भाई सिंपल सी बात है, अगर फर्स्ट सही है तो आंसर फर्स्ट भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये रॉन्ग पूछ रहा है। तो हमारे पास या तो ये है या ये है। अब देखो थर्ड तो खुद ही बता दिया उसने सही है, no habitat is common for two different species, this is also wrong. No habitat is common for two different species, अभी तो हमने बात करी मल्टीपल स्पीशीज एक तरीके के हैबिटेट में रह सकती है ना, multiple species, multiple organisms can have you know survive in a single habitat. तो ये जो है बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। अब ये गलत है तो आंसर के लिए सही हो जाती है, मेरी बात समझिए। टू और थ्री गलत है बट उसने पूछा ही गलत है, इसलिए वो आंसर में सही है। अब फोर्थ को देखना, in some cases a habitat might also be an ecosystem. अरे हंड्रेड परसेंट, सम केसेस की बात ही नहीं है, हंड्रेड परसेंट हैबिटेट जो है इकोसिस्टम हो सकता है। हाँ, बड़ा हैबिटेट एक इकोसिस्टम हो सकता है। So in some cases a habitat might also be an ecosystem, ये सही है, बट आंसर गलत पूछ रहा है। तो मेरे ख्याल से हमको ये दो स्टेटमेंट समझ में आई हैं कि जो बिल्कुल गलत है। So answer is two and three only. So आपको ये पॉइंट समझ में आया हो। सो एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से फटाफट, इकोसिस्टम से related. Non living components of the environment are not part of the ecosystem. कहते हैं अबायोटिक जो है वो इकोसिस्टम का हिस्सा नहीं होती। अरे गलत स्टेटमेंट, इकोसिस्टम में तो दोनों आता है, बायोटिक और अबायोटिक, और फिर इनका इंटरेक्शन बहुत जरूरी है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग। अच्छा नीचे करेक्ट ही पूछा है। Ecosystem is the community of organisms together with the environment in which they live. Yes it is correct, ये अभी हमने पहले ही पढ़ा है। Ecosystem is the structural and functional unit of biosphere. ओहो, अब देखो यहाँ पे गेम क्या खेला है यूपीएससी वालों ने, वो गेम कैसे खेल सकते हैं। आ, हमने पढ़ा है structural and functional unit of nature, यहाँ पे इन्होंने लिख दिया बायोस्फीयर। अब बायोस्फीयर का मतलब क्या है, वैसे तो मैं आपको आगे बताऊंगा बायोस्फीयर डिटेल में, बट अभी के लिए इतना समझ लो, बायो मींस लिविंग और स्फीयर मींस ऐसी जगह जहां पे लाइफ पॉसिबल है हंड्रेड परसेंट। कहते हैं धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश, यानी कि हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो वहां बनता है बीच में बायोस्फीयर, है ना, वो पांचों तत्व एक साथ मिल जाएं। तो क्या इकोसिस्टम एक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है वो सभी जगह का जहां पे लाइफ पॉसिबल हो सकती है, हो सकती है। यस, दोबारा से बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। बायोस्फीयर का मतलब वो सभी जगह जहां लाइफ की पॉसिबिलिटी है, बट जहां लाइफ चल रही है, यानी कि इन चार जगहों पे लाइफ चल रही है, इसका मतलब ये स्ट्रक्चरल है और ये फंक्शनल भी है। तो इकोसिस्टम फंक्शनल एरिया है जहां पे लाइफ एक्चुअल में चल रही है। So the answer here is one is wrong, हम बिल्कुल वन को गलत मानेंगे, वन गलत है तो ये दोनों अपने आप गलत हो जाते हैं, और second and third is correct, so answer comes D, ध्यान रखिएगा।
सो थैंक यू दोस्तों। अब आज इस लेक्चर को यहीं पे रोकते हैं और फिर दूसरे लेक्चर में आपके साथ नए टर्म्स के साथ मिलते हैं और डिस्कशन करेंगे। एंड आई होप सो आपको ये जो लेक्चर है समझ में आया हो, and we will be back with another lecture very soon. Thank you so much.